गाइज हम सब चाहते हैं कि हमारा चेहरा काफ़ी ज़्यादा हैंडसम दिखे, हमारा फेस काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट दिखे, ताकि लोग हमें कॉम्प्लीमेंट्स दें, लोग हमें बार बार मुड़ मुड़ कर देखें। लेकिन ये चीज़ रियल लाइफ में हो नहीं पाती क्योंकि आपको प्रॉपर टिप्स पता नहीं होता, ये आपके लिए बस इमेजिनेशन बन के रह जाता है। सो आज मैं आपको फाइव प्रो टिप्स दूंगा जिसके बाद ये पॉसिबल हो पाएगा। इस वीडियो में फाइव टिप्स देने के अलावा एंड में मैं आपको एक स्टोरी भी सुनाऊंगा जो कि मेरी पर्सनल स्टोरी है एंड काफ़ी ज़्यादा फनी है, तो एंड तक देखो। नहीं। Point number one, fix facial problems. There are lots of problems जिस वजह से आपका फेस उतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं दिख पाता, आपका फेस मॉडल्स की तरह नहीं दिख पाता। अगर आप हैंडसम लगने से चूक रहे हो तो इसका सबसे बड़ा रीजन है आपके फेस पे कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जिस वजह से आप हैंडसम नहीं दिख पाते। तो प्रॉब्लम नंबर वन को ठीक करते हैं। अगर आपको पिंपल्स हो रहे हैं तो इसका सबसे बढ़िया सॉल्यूशन है आप ऐसे फेस वॉश को यूज करो जिसमें glycolic acid, salicylic acid and benzoyl peroxide हो। Glycolic acid and salicylic acid ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है एंड ऑयल को अच्छे से कंट्रोल कर पाता है, एंड बेंजोइल पेरोक्साइड बैक्टीरिया के अगेंस्ट फाइट करता है जिससे आपके पिंपल्स ठीक हो जाएंगे। अब इसमें आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं जिस भी फेस वॉश में हो वो आपको चूज करना है। जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है black heads, and black heads actually एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है आज के टाइम में, जिससे लोग हैंडसम नहीं दिख पाते। तो इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका, ब्लैक हेड्स हटाने के लिए आप ब्लैक हेड्स रिमूवल का इस्तेमाल कर सकते हो, एंड अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ही सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, तो दूसरा तरीका यूज़ करो। दालचीनी का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी एंड नींबू मिक्स करो, इसका पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगाओ एंड दस मिनट छोड़ दो और फिर पानी से धो लेना है। दालचीनी जो होता है ना वो हमारे स्किन के पोर्स को टाइट करता है एंड नींबू वगैरह जो है वो बेसिकली काम करता है black heads and white heads पर, उसको रिमूव करता है। थर्ड जो बिगेस्ट प्रॉब्लम है लोगों की वो है चेहरे का चमक चला गया है, चेहरे का नूर चला गया है, चेहरे का तेज चला गया है। तो इसको लाने के लिए मैं हमेशा एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ और हमेशा करता रहूंगा, वो है No Fap. अगर आप No Fap करते हो तो आपके चेहरे पर एक अलग चमक आता है, एक अलग तेज आता है, जिससे आप काफी ज्यादा हैंडसम एंड स्मार्ट लगने लगते हो। तो अगर आप No Fap नहीं कर पा रहे हो तो No Fap with extra power हमने जो बुक बनाया है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको पढ़ो, पक्का No Fap कर पाओगे। उसके बाद जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे फेस के लिए वो है दाग धब्बे। दाग धब्बे हमें हैंडसम दिखने से रोकते हैं, चाहे पिंपल्स की वजह से हो या फिर किसी अनदर रीजन की वजह से। दाग धब्बे मिटाने के लिए जो सबसे बेस्ट चीज़ है वो है नारियल तेल। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मेरे फेस पे ना पिंपल्स वगैरह के बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो गए थे एक वक्त में। मैंने ज़्यादा कुछ इधर उधर नहीं देखा, किसी ने मुझे सजेस्ट किया था कि नारियल तेल लगाओ एंड मैंने इसे लगाना चालू किया। कुछ वक्त के बाद ना सारे दाग धब्बे धीरे धीरे करके गायब होने लगे। इसमें anti bacterial and anti inflammatory गुण होते हैं, जिस वजह से ना ये आपके दाग धब्बों को धीरे धीरे करके ठीक कर देता है। तो अगर आपको पिंपल्स वगैरह होना बंद हो चुके हैं तो आप रात को लगाकर सो सकते हो, अदरवाइज शाम को लगा लो एंड दस ग्यारह बजे रिमूव कर लेना। Point number two, effort to get perfect jaw line. देखो जॉ लाइन एक ऐसी चीज है ना जो आपको काफी ज्यादा Attractive और काफी ज्यादा हैंडसम दिखाता है। जर्नल नेचर कम्युनिकेशंस की एक स्टडी में पता चला कि एक मैन जिसके अंदर ना हाई लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन होता है, उसका जो फेशियल फीचर होता है वो ज़्यादा मैस्कुलिन लगता है एंड जॉ लाइन भी उसमें आता है। जॉ लाइन को एक सेक्सी फिजिकल ट्रेट माना जाता है। मॉडल्स के पास जॉ लाइन होता है और जॉ लाइन उनको काफ़ी ज़्यादा Attractive बना देता है। सो अगर आपको जॉ लाइन चाहिए तो कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जो आपको फॉलो करना है। टिप नंबर वन, अगर आपको जॉलाइन चाहिए तो अपने बियर्ड को इस तरह से ट्रिम करो कि लगे कि आपके जॉलाइंस हैं। Chin strap beard, goatee and soul patch, ये तीन तरह के बियर्ड लुक अगर आप रखते हो तो ऑटोमेटिकली आपका फेस ऐसा लगेगा कि आपके जॉलाइंस हैं। ये तीन बियर्ड लुक ऐसे हैं ना कि लोगों को ना लगता है कि आपके जॉलाइंस हैं। Tip number two, jawline exercises, neck curl up, clench and release, collar bone backup and tongue twister. ये कुछ ऐसे एक्सरसाइजेज हैं जो अगर आप करते हो तो डेफिनेटली आपके जॉ लाइंस निकल आएंगे। अब डेफिनेटली जैसे हम अपने बॉडी के स्ट्रक्चर को एक्सरसाइजेज से चेंज कर सकते हैं, वैसे ही फेस के एक्सरसाइजेज से हम अपने फेस के स्ट्रक्चर को भी चेंज कर पाते हैं। Tip number three, boost testosterone. जैसा कि मैंने बताया, जर्नल नेचर कम्युनिकेशन में पता चला था कि हायर लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन जिनका होता है उनके अंदर ना ये जॉ लाइन वगैरह निखर कर आते हैं। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम अपने टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट कर सकते हैं जो आज के मेल्स में बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो उसके लिए आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग यानी एक्सरसाइज वगैरह करना होगा, उसके साथ साथ आपको एनफ स्लीप लेना होगा, स्ट्रेस को कम करना होगा और डाइट को सही करना होगा, टाइम पर रखना होगा। टेस्टोस्टेरोन एक मेल हार्मोन है जो आपको मोर मैस्कुलिन बनाता है। सो फैक्ट इज कि अगर आपको लग रहा है कि आपके बॉडी में लोअर लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन है एंड आप चाहते हो कि एक वीडियो लाऊं मैं जिसमें मैं बताऊं कि टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट कैसे करें, तो 700 कमेंट्स एंड 7 के लाइक्स का टारगेट है। अगर आपने पूरा कर दिया तो डेफिनेटली वीडियो आएगी इस पर। वैसे अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया तो जाओ फॉलो कर लो, क्योंकि इंस्टाग्राम पर मैं आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। क्या मतलब मेरी क्रश इंस्टाग्राम पर एक्टिव रहती है इसलिए मैं एक्टिव रहता हूँ।
ब्याह हो गया है।
लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो जाओ फॉलो करो इंस्टाग्राम पर। Point number three, groom yourself daily. अब ग्रूमिंग में ना बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो डेफिनेटली, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा Attractive एंड काफ़ी ज़्यादा हैंडसम दिखोगे। जो सबसे फर्स्ट टिप है आपके लिए वो है वियर डिओड्रेंट। बहुत सारे ऐसे साइकोलॉजिकल स्टडीज़ हो चुके हैं जिसमें पता लगा है कि अगर आप परफ्यूम वियर करते हो तो डेफिनेटली आप लोगों को ज़्यादा Attractive लगते हो, क्योंकि सेंट और अट्रैक्टिवनेस में एक अलग लिंक है जिस वजह से ऑटोमेटिकली आप लोगों को Attractive लगने लगते हो। उसके बाद आप नोज हेयर को ट्रिम कर सकते हो। डेफिनेटली नोज हेयर को शेविंग तो नहीं कर सकते ना। नोज हेयर को ट्रिम करने के लिए ट्विजर्स आते हैं, तो ट्विजर जो है आप ले सकते हो ताकि आप नोज हेयर को ट्रिम करो। उसके बाद कोल्ड शावर लो ताकि आपके स्ट्रेस को कम कर सके ये एंड आप काफ़ी ज़्यादा कूल रहो। ये पेन से भी रिलीफ देता है। बियर्ड को ट्रिम करो अगर करना चाहते हो तो, मैं तो नहीं करना चाहता। और फेस वॉश रेगुलर यूज़ करो, एटलीस्ट एक दिन में आपको टू टाइम्स फेस वॉश को यूज़ करना चाहिए एंड बाहर निकलो तो सनस्क्रीन लगाकर बाहर जाओ। ये कुछ ग्रूमिंग टिप्स हैं जो आपको रेगुलर फॉलो करना चाहिए एंड जिस वजह से आप काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड रहोगे, अच्छे लगोगे। Point number four, add protein in your diet. आप कितने भी होम रेमेडीज या एक्सपेंसिव स्किन केयर्स का इस्तेमाल कर लो, कुछ भी नहीं होगा अगर प्रॉब्लम अंदर होगा। हमारी स्किन नरिशमेंट मांगती है एंड वो वेल बैलेंस्ड डाइट जिससे हमें न्यूट्रिशंस मिले, उसी से हो पाएगा। वेल बैलेंस्ड डाइट ही हमारे स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बना सकता है, जिसमें प्रोटीन हो एंड विटामिन हो। प्रोटीन एक रिपेयरिंग एजेंट है जो हमारे स्किन को स्ट्रेंथ, इलास्टिन, कोलेजन प्रोवाइड करता है। तो अपने डाइट में ना डेफिनेटली प्रोटीन वाली चीज़ों को शामिल करो। अब देखोगे आपका चेहरा चमकने लगेगा, आपके चेहरे के जो फ्लॉज होंगे धीरे धीरे गायब होने लगेंगे। उसके साथ साथ कुछ ऐसे विटामिन है जो हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ग्लोइंग स्किन चाहते हो तो ये सेवन विटामिन से लिस्ट आपको दिख रहा होगा। तो आपको बस ये करना है कि अपने डाइट में प्रोटीन और विटामिन से रिच फूड्स शामिल करना है एंड आप देखोगे आपकी स्किन के फ्लॉज वगैरह खत्म हो जाएंगे धीरे धीरे। Point number five, try to be always happy. Quality of sexiness जो होता है ना वो हमारे अंदर से आता है। कहावत है अगर आप ज़्यादा स्माइल करते हो, ज़्यादा खुश रहते हो, तो आप ज़्यादा Attractive और ज़्यादा सेक्सी लगते हो। सब कहते हैं, सारे लोग कहते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि आप अंदर से अगर आप सेटिस्फाई रहते हो ना तो डेफिनेटली बाहर से आप काफ़ी ज़्यादा फ्रेश और Attractive लगोगे। चलो मैं कुछ पर्सनल स्टोरी सुनाने वाला था, इसी पॉइंट से रिलेटेड था तो मैं सुना देता हूँ। वन एंड हाफ ईयर हुआ होगा इस बात का। मैं ना करियर में डाउनफॉल्स वगैरह कुछ ज़्यादा देख रहा था एंड मैं काफ़ी ज़्यादा सैड रहता था, बहुत ज़्यादा एंग्री रहता था एंड स्ट्रेस में रहता था। तो मैं अपने टीम मेंबर्स, अपने दोस्तों पर या किसी पर भी गुस्सा हो जाता अपने आसपास के लोगों पर, एंड मैं काफ़ी ज़्यादा सैड रहता था, तो सही से लोगों से बात भी नहीं कर पा रहा था। जब अर्ली एज में ही आप पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वगैरह आते हैं तो डेफिनेटली आप ये सीन वगैरह देखते ही हो। तो ये चीज़ मैंने अपने एक दोस्त को बताई, उसने मुझे बोला कि अबे तो दूसरों को क्या एडवाइस देता है अगर तू खुद को ही कंट्रोल नहीं कर पाता तो। I was like अबे बेइज्जती कर रही है या समझा रही है? उसने मुझे कहा कि अगर तू खुद से नहीं लड़ सकता, खुद के अंदर की प्रॉब्लम से नहीं लड़ सकता, तो तू बाहर की दुनिया से क्या लड़ेगा? खुद के अंदर के दुश्मन से लड़ और जीत, खुश रह, दुनिया में हर जगह जीत हासिल होगी। अब ये मत समझो कि मैं आपको मोटिवेट करता हूँ तो मैं डिमोटिवेट नहीं होता, ऐसा नहीं है, मैं भी इंसान हूँ, ठीक है, ऊपर से उतर कर कोई अंतरिक्ष से नहीं आया हूँ डेफिनेटली। हाँ, सबसे बड़ा मोटिवेशन आप लोग हो मेरे लिए। तो फैक्ट ये है कि आपको अपने अंदर के दुश्मन से खुद लड़ना पड़ेगा। सैडनेस, स्ट्रेस, एंगर, इन सब चीज़ों को अगर आप ख़त्म करते हो ना, आप खुश रहते हो ना, तो ऑटोमेटिकली आप लाइफ में हर चीज़ अचीव करोगे। अगर आप खुश रहोगे तो डेफिनेटली आप ज़्यादा अच्छे दिखोगे। अगर आप खुश रहोगे ज़्यादा लाइफ में अचीव करोगे, ज़्यादा सक्सेसफुल होगे। अगर आप खुश रहोगे तो अच्छे रिलेशनशिप्स बना पाओगे। तो मेरे दोस्त, try to be always happy. बाकी I hope आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो एक लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। अगर आपको हमारी वीडियो से वैल्यू मिला है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से वैल्यू पा सके। Thanks for watching guys, love you all.